हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल ओमनी सेवेंट और आज आप इस वीडियो में टॉप करेंट अफेर्स जो की बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके परिच्छाओं के लिए तो दोस्तों इसे सुरू करने से पहले आप से निवेदर है कि चैनल को सब्सक्राइब किये अगर आपने नहीं किया सब्सक्राइब तो ठीक है अवेल आइकन को आउन किजे ताकि आने वाले तमाम वीडियो की आपको मिले और सभी से आग रहा है कि लोगों तक शेयर करें तो इस वीडियो में जो कुछ खास प्रश्ण है उसके पार में जान लिजी कौन-कौन से प् है जो कि बिहार से बिहार से जुड़े जुड़ा हुआ है और 2020 तक के लिए बहुत इंपॉर्टन हो जाएगा यह प्रश्ण क्यूंकि पटना हाई कोट के 41 मुख नयाधीस ने जो सपत ले लिए तो कौन है इसके बारे में जाने इसके अलावा जो इस रो ने जो चंद्रया पहला प्रश्ण दोस्तों पूर्व लोग सवाध है सोमनाच चटर जी का निधन कब हो गया तो दोस्तों यह 13 अगस 28 को हुआ है और जो इनका निधन हुआ है यह कोलकाता में हुआ है ठीक है इन से जुड़े कुछ खास और महत्मुन बात को जान लेते हैं देखिए यह सोमनाच चटर जी 24-29 तक लोग सवा अध्यक्ष रहे हैं तो यह जानते हैं कि सोमनाच चटर जी का जीवन और क्या-क्या इनहीं कुछ खास उपलवदियां जो है प्राप्त की हैं तो देखिए सोमनाच चटर जी का जन 25 जुलाई 1929 को बंगाली ब्राम्मन निर्मल चंद्र चटर जी और बीना पानी देवी के घर में अस्वम के तेजपूर में हुआ था यानि कि इनका जम कोलकाता में नहीं वलकि अस्वम के तेजपूर में हुआ था और उनके पिता एक प्रतिष्टित वकील और राष्ट वादी हिंदू जागरिती के समर्थक थे ठीक है सोमना चटर जी की जो पिता जी थे वे खिल भारती हिंदु महासवा के संसापकों में से एक थे ठीक है सोमना चटर जी की सिक्षा दिक्षा कलकता और ब्रिटेन में हुई है और उन्होंने कोलकता के प्रेसिडेंसी कॉलेज में भी पढ़ाई की है ठीक है उन्हें तरह से वकील थे यह और इसके बाद राजनीती में आने का फैसला लिया अगर राजनीती करीयर की बात की जाए तो सुनना चेटर जी ने जो सीपीम के साथ जो है दस वार लोग सभा सदस्य के रूप में चुने गए सोमना चटर जी की मतब पत्नी जिनका नाम है रेनू चटर जी और उन जिन से जो कि एक पूत्र और दो पूत्रियां भी है ठीक है अलाकि उनकी पत्नी का कुछ दिन पहले ही निधन हो चुका है ठीक है तो यह कुछ खास और महत्पून बाथा सोमना चटर जी के बारे में तो जो अगर इन से रिलेटिट जानकारी है अगर कुछ बात है तो आप ज पुछने आये कि जो है तालीसवे मुख्य न्याइधिस के रूप में किसने सपत गरहन किया है तो ठीक है दोस्तों देखें सबत गरहन करने वाले मुकेश कुमार रसिक भाई साह ठीक है तो यह बहुत इंपोर्टेंट है इसलिए परिच्छा आने वाली है इसके लावा जो आने वाली दोजर बीस तक पंद्रह मैं दोजर बीस तक उनका कारकाल है तो तब तक जो है अगर प्रश्ण अगर आता है पटना एकुट के बारें पूछा जाता कि कीफ जैस्टिस कौन है खासकर बिहार के परिच्छाओं से मुकेश कुमार रसिक भाई साह को पद एबम गोपनियता की सपत दिला है देखिए दोस्तों ये इनका जन्व गुजरात में हुआ है और सात मार्च पेसे से वकील थे और इनने बहुत सारी जो है केस को सौल्व किया है ठीक है खासकर सरकारी डिपर्टमेंस जुड़ा महत्पून बात था अवाई नेक्स प्रसन जो प्रस नमबर तीन है जो कि चौथी देखिए चौथी बिन स्टेक सम्मेलन का आयोज़ए जो कि तीस और एक तीस अगस्त को कहां किया जाना तो एक्चली दोहजार ये अठारा से सम्बंदित अठीक है दोस्तों देखें जो इंपॉर्टेंट यह है कि अभी 11 अगस्त को ही इसे ऑफिसल एक तरह से बैठा को था इस सम्मेलन के पहले लेकिन इंपॉर्टेंट यह हो जाता है कि दिन्स चौथी बिन स्टेक सम्मेलन जो कि समीट है दो यठारा का वे तीस से अगस्त को होने वाला यह काटमंडू ठीकाटमंडू में होने वाला है जो कि नेपाल के रादानी अब देखें इन से चुड़ा खास बात आप जान लिए कि देखें जो कि जीके टैप का होजा कि दिन स्टेक का फूल फूर्म क्या होता है पहले तो आप कहीं नोट कर सकते हैं तो देखें बी एकनोमिक कोपरेशन ठीक है तो आप इसे पॉसकर के फिर सुन सकते हैं अब देखिए इस यह तीम जो रखा जाना है वाला है तो देखिए तीम है टुवर्ट्स अब पीसफूल प्रोस्परस एंड सस्टेनेवल वे और वंगॉल रिजन ठीक है अब देखिए यह संसा जो है अब आप इस चलते हैं प्रस्ट नंबर चार प्रस्ट नमबर चार है तो देखिए निपाल भारत साइत महसव के रूप में नेपाल मनाई गया और खासकर यह काटमंडू में तो बारा तेरा गस्क दोई अठारा को यह नेपाल भासाइस महुसब जो है मनाया गया है अब देखिए जो इंपॉर्टेंट यह है कि दोस्तो एक फिर से आपको जो मैं आप थ्वासा प्रसान करना चाहूंगा कि हमार चैनल है तो इसको सब्सक्राइब करें ठीक है और वेल आइकन को आउन कर लिजे ठीक है ताकि आने मेले तमाम वीडियो को जाने सबसे पहले आप ही को मेले और अधिक से अधिक लोगों तक ज यानि कि मैगनेटिक डेविट कारड को बदलने का ने लिया है तो यह भारति स्टेट बैंक आफ इंडिया यानि कि इस वी आई है जिसने इस तरह करणे ने लिया और इसके बार में दोस्तो देखिए इस वी आई ने अपने ऑफिसिल ट्विटर हैंडल से या जनकारी दिये लेना होगा जो की सुरक्षा के लिए से बेतर रहा इसके लिए जो है जो साल 2018 की समय सिमात की गई तो इस साल तक आप सभी को अगर इस तरह के कार्ट जो कि दोज़ाइब के बाद से जो है जारी किये गए थे बहुत सारे ग्राहक के पास है वह कि है यह जाने जिद्धिक अभ और ऐसे में जो है इस कदम का असा जो है करोडो ग्राहकों पर भी पढ़ने वाला है तो ठीक है तो दोस्तों जाहिड सी बात है अगर आप इस तरह काम यानि कि अपना डेबिट जो कार्ड नहीं बदलते हैं तो वे एटीम से जो है ट्रांजेक्शन नहीं कर सकेंगे बाद में ठीक है तो आप ब्रस नमबर छे है कि इसरों ने चंद्रायंग टू को कव प्रेच्षेपित करने का नियने लिए देखिए दोस्तों यह जनवरी 2019 में किया जाने वाला देखिए इससे जुड़ा कुछ खास और महत्मुन बात को जान लेते हैं दोस्तों इसे जो है अभी इ तारिक है यानि कि समय जो है जनवरी 2019 में जो है इसे जो है फिर से प्रक्षेपित किया जाएगा आप देखिए यह कुछ और खास बात जाने देखिए चंद्रायंग टू जो है वियान के ताद चांद पर एक सोध यान उतारने की तयारी इस रोग कर रहा था लेकिन इस वि लेकिन पहले जो तय था वो तय यह था कि मतलब चांद की सता पर उतारा जाएगा और जमीन पर चलकर जो है यह यान जो है सोध करेगा लेकिन ठीक है और अब यसा नहीं है अब यह जो है बदल गया जो ने यही हुआ है अब देखिए प्रक्षेपित करने का समय विसी अंतरिक्ष एजेंसी रोस कोस्मोस से करार किया था इसके तहट जो है रोस कोस्मोस को इसरो को लेंडर यान चांद पर उतारने वाला सोध यान उपलब्द कराना था लेकिन बाद में इस अभियान को खुद ही आगे बढ़ाने का फैसला लिया है इसी वज़े से जो है डिल रस्टी पिछडा वर्ग आयोग को संवuntedानिक दरजाप्रतान किया है तो दोस्तों इसे 12 गईफ्ष आज 8 को संविध्हानिक दरजा चांद करने वाले संविध्हान के 123 औस संसोधन भिधय को मंजूर ज़ती नोट कर लिए कि संभिधान का 123 संसोधन विद्हेग जो है वो है राष्टिय पिछड़ा वर्ग आयोग यानि कि ओवी सी कमिशन से रिलेटेड है यह आप इस बात को ध्यान में रखेंगे ठीक है अब दीकिए यह विद्हेग संसत के अब इसके कानून बन जाने से आयोग को अन्य पिछड़ा वर्ग के लोगों के अधिकारों को संदक्षन का पूरा अधिकार मिल जाएगा अब इस आयोग को राष्टी के अधिकार मिल जाएंगे ठीक है तो दोस्तों राष्टी पिछड़ा वर्ग आयोग का गठन 1993 में किया गया था लेकिन यह समयधानिक दहजा प्राप्त नहीं था जबकि एसस्टी आयोग को जो है इस तरह मतलब उसे समयधानिक दहजा मिला हुआ था तो अब इसको भी मिल सब्सक्राइब गया है प्रश्ट नमर अचीए दोस्तों की प्रधान मंतरी नरेंद्र मूधी ने किस देश में जो है तमिलो को चार सो मकान आवंटित किये हैं ठीक है तो यह स्रिलंका है जहां तमिलो को 400 मकान आवंटित कि यह और आगे आने वाले समय में भी जो आधिक से जो है मकान दिये गए हैं तो इस्तों 12 गस्त 2018 को स्रिलंका में भारतिय मुल्क के तमिलों के लिए एक कारिक्रम में ठीक है भारती आवास परियुजिना के तहद भावनों का उत्खाटन जो आवंडन किया गया और पीम ने वीडियो संदेश के जरी आवारतियों को समुधित क लोगों को दोनों देशों के 20 संबंदों को प्रगाड बनाने में सहायक भी बताया है दोस्तों यह 400 मकान जो है पहारी इलागों में बनाए गया है और जहां अवंडित के गया है अब देखिए आने वाले समय में भी जो है दस जार अत्रिक्त मकान बनाने के लिए जो है लगता है तो बहुत इंपॉर्टेंट है तो भारत के सहयोग से 2020 तक साथ हजार घरों के निर्मान की योजना बनाई गई है ठीक है तो यह कुछ खास और इंपॉर्टेंट बात था अब आए नेक्ट बस में चलते है प्रस्ट नमबर 9 है कि पंजाब में पंजाब में फिरो दूस्वू को हुसैनी वाला से जोडने वाला एक अस्थाई पूल को किसने राष्ट को समर्पित किया ठीक है तो यह रक्षा मंत्री निर्मला सितार रमन है जिन्होंने जो है कि बहुत इंपॉर्टेंट जो की 250 फूट लंबा यह पूल है 1970 के पाक भारत पाक युद्ध के दूरान यह नश्ट हो गया था जिसको जो है राष्ट को समर्पित किया है इसके अलावाद दूस्तों भागस सिंग ठीक है भागस सिंग सुगदेव और राज गुरू को भी जहां सरत्धांजली दिया है हुसैनी वाला में ठीक है तो इससलिए जो है न्यूस भी काफी बह लेकर आप देखिए यह पूल जो है अतिहासी ग्रूप से बहुत थी महत्दपूर्ण है ठीक है अब प्रस्ट नमत दस पर दो देखिए वी एस नौय पॉल का निधन कब और कहा हुआ दोस्तों ग्यारा अगस्ट दोजाठारा को लंदन में जो है वी एस नौय पॉल का जो मस रहे हैं अब देखिए साहित के नौबल पुरुषकार बिजयता और मसुहूर लेखक यह है और इन्होंने लेखन के दुनिया में सोहरत हासिल करने से पहले उन्होंने बीवी सी के लिए भी काम किया था अब बैंड इन दा रिवर और हाउस फोर मिस्टर विस्वास उनकी चर्चित क्रितियों में गिनी जाती है अब नौइपॉल को 1970 में बुकर प्राइज भी इन्हों मिला है और 2001 में सहित्ति के लिए नोबल पुरुषकार से यह सम्मानित किये गया थे जस्तों उनका जन्म जो है त्रिनाड में हुआ था और बाद में जो है यह पढ़ाई करम म में इन्होंने आखरी सांस लिया था दोस्तों यह कुछ यह थे कुछ खास और महत्पून प्रश्ण है आप कैसे लग मुझे अपने कमेंट के मातने जरूर बताएं तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे अगर आपने नहीं किय यह थो और अधिक से अधिक लोगों तक शेर जरूर करें ठीक है क्युक्सेर करने से ही बहुत कंपाते हैं इस तरह के निउसको जो कि बहुत ही इंपोर्टेंट है और जाइर सी बात है मैं दोस्तों हमेशा जो है सौट मैंने थोड़ा सा डिटेल में जरूर बताता हूं ता झाल झाल